पर्थम आराद्य भगवान गनेश के नाम से ही अर्वेक्ति अपने जीवन में किसी नए कारी की शुरुवात करता है। जैपूर में वैसे तो कई गनेश मंदीर हैं लेकिन अरावली परोद पर इस तिद्देश का पहला बिना सूनड़ वाले भगवान गनेश का मंदीर है। जहां भगवान गनेश के दर्सन के लिए लोग गनेश सतुर्थी पर यहां दूर दूर से आते हैं। यहां मंदीर गनेश के नाम से परसिद्द है। गनेश के दर्सन के लिए भक्तों का ताता लगा रहता है। इस मंदीर में फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी पर पाबंदी है। आप बस भगवान के दर्सन कर सकते हैं। इसलिए 300 सालों तक यहां भगवान गनेश की कोई फोटो नहीं ले गई है। मंदीर निर्मान को इस तरह करवाया गया है कि सीटी पेलेस से खड़े होकर राजा हर रोज सुबह शाम मंदीर में आरती के दर्सन कर सकें। पहाड़ी परिस्तित गट गनेश मंदीर गोविन देव मंदीर और सीटी पेलेस और अलबाठाल एक दिशा में बने हुए हैं जिसे दूर से देखा जा सकता है। यहां भगवान गनेश के दर्सन करने वालों की भगवान की विशेश श्रद्धा रहती है। नीमित आने वाले भक्तों का मानना है कि यहां भगवान गनेश को चिट्टी लिखकर अपने मन की बात भगवान गनेश को बताते हैं और फिर उसे पूरी करने के लिए साथी बुद्धवार लगातार दर्सन कर गट गनेश से मांगी जाने वाली हर्मोनों कामना पूर्ण ह गनेश से तुर्टी को लेकर मंदी दर्सन और विशेश पूजा के लिए आईए बात करते हैं मंदिर के महंत जी से जैपूर का गट गनेश मंदिर जो जैपूर के उत्तर दिशा की ओर उची पहाडी पर इस्थापित है जिसका स्वस्तिक का निशान पूरे जैपूर में चार दिवारी से नजर आता है यह भगवान गनपती का मंदिर आमे लियासत का आल में सवाई जैसिंग ने जब जैपूर बसाने का निड़ने किया था उस समय पर यह प्रथम गनपती की स्तापना करी यह जैपूर का सबसे पुराना और एतियासिक मंदिर है जिसमें भगवान गनपती जो बिराजमान है वो बाल रूप गनपती के हैं जिनके सून्ड नहीं थी क्योंकि पार्वती जी नहीं मेलका बना के द्वार पर बैठाया था उस समय पर उनके सून्ड नहीं थी इसलिए यह सुरूप सभी कारिय के अंदर निर्विग निता के लिए पूजन किया जाता है वे सुरूप आज गडगडेश मंदिर के अंदर वित्यमान है